samajwadiparty के सात विधायकों ने क्रॉस वोट किया, एक ने एब्सेंटी लगाई और जिन्होंने किया हमारे साथ हैं राकेश प्रताप सिंह। राकेश जी, क्या हुआ? हृदय परिवर्तन, मन परिवर्तन, अंतर की आत्मा की आवाज, आज आपने वोट क्यों किया वहां?
ऐसा है, मैंने पिछले rajya sabha में भी देखा, तीन rajya sabha हमारी पार्टी से गए। एक कपिल सिब्बल जी गए जिनका samajwadiparty के लिए कोई योगदान नहीं था। दूसरे ज-, वो जयंत चौधरी जी गए जिनका samajwadiparty के लिए कोई योगदान नहीं था। अभी फिर rajya sabha जाने की बात हुई, उन लोगों को rajya sabha भेजा गया, अ, तीन में से दो लोगों को जिनका samajwadiparty के प्रति कोई योगदान नहीं है। बूथ पे कार्यकर्ता लड़ता है, रोड पे कार्यकर्ता लड़ता है, धरना प्रदर्शन कार्यकर्ता करता है, मुकदमा कार्यकर्ता लिखवाता है, जेल कार्यकर्ता जाता है, पार्टी को कार्यकर्ता खड़ा होता है, खड़ा करता है। और जब किसी को मोबिलाइजेशन देने की बात आती है तो ये लोग आ जाएंगे तो कार्यकर्ता कहाँ जाएगा, हमारा मजबूत स्तंभ कहाँ जाएगा? इनकी वजह से तो हमको वोट नहीं मिलता, वोट तो हमको कांग्रेस कार्यकर्ता की वजह से मिलता है जो बूथ पे लड़ता है। इनकी वजह से वोट नहीं मिलता तो हम इनके साथ क्यों खड़े हों?
कितने लोगों ने आपके साथ में बीजेपी के लिए वोट?
हम सात लोग जाके एक साथ संजय सेठ जी को वोट दिए हैं और, अ, हमारी ब-, पड़ोसी एक विधायक हैं, उन शायद अफोफ्त हैं, वो, अ, महाराजी देवी अमेठी विधायक, वो, अ, वोट देने नहीं आ पाई हैं।
आपने इस बात को कहा कि कार्यकर्ता को हक नहीं मिलता, जब स्वामी प्रसाद मौर्य के खिलाफ आप लोगों ने आवाज उठाई थी तब भी आपका हक नहीं दिया गया।
नहीं, देखिए, वो धर्म की बात है और धर्म की बात में मैं केवल इतना कहूंगा कि मैं अपनी पत्नी से, आप भी अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करते होंगे, मैं भी अपनी पत्नी से बहुत प्रेम करता हूं, लेकिन वही पत्नी अगर कहे कि माँ बाप को छोड़ दो तो हमको पत्नी को छोड़ना चाहिए कि माँ बाप को छोड़ना चाहिए? ये प्रश्न मैं आप पे छोड़ता हूं।
आपके खिलाफ कार्रवाई की तैयारी है, आपका पुतला तमाम लोगों का फूंका जा रहा है samajwadiparty कार्यालय पर, कहा जा रहा है कि आपने गद्दारी की पार्टी के साथ।
ऐसा है, हम डॉक्टर राम मनोहर लोहिया को पढ़ के इस पार्टी में आए थे, हम माननीय मुलायम सिंह यादव जी के उस सुन के इस पार्टी में आए थे, हम अखिलेश जी की, अ, ऊर्जा वाले नेतृत्व को देख के इस samajwadiparty में लगभग इक्कीस साल पहले आए थे। हम पेरियार को पढ़ के नहीं आए थे और पेरियार को पढ़ के आने वाले लोगों के कहने पे अगर सच्चे समाजवादियों पे कार्रवाई हो रही है तो उसकी कोई चिंता नहीं है।
वोट डाला है तो ठिकाना भी वही मान के चले,
अब ये भी मैं कैसे कह सकता हूं,
अंतरात्मा ने आपको कहा।
ये अंतरात्मा की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अच्छे कैंडिडेट को विचारों उपरांत वोट दिया हूं।
चलिए, तमाम मुद्दों पर बात की है और राकेश प्रताप सिंह ने बीजेपी के आप कैंडिडेट संजय सेठ के पक्ष में वोट डाला। ये भी बताया कि सातों विधायकों ने एक पक्ष होकर के वोट डाला है, एक जो विधायक थी वो एब्सेंट रही, यानी कि एक तरीके से जो लगातार जिस बात को लेकर के आसार जताए गए और जिस बात को हमने भी कहा, कहीं ना कहीं इस वोटिंग के जरिए अब संजय सेठ का रास्ता rajya sabha के लिए साफ होता नजर आता है। लखनऊ से कैमरामैन संदीप के साथ अभिषेक मिश्रा, aaj tak.